अस्सलामुअलैकुम। हमारे पास एग्जांपल है कि give an example to show that union of two subrings may not be a subring. हमने शो करवाना है कि दो सब रिंग का जो यूनियन वो हमारे पास सब रिंग अगेन हो भी सकता है और नहीं भी। तो उसके लिए हम लेट कर लेते हैं कि Z is a ring, then Z one equal है curly bracket two Z such that two belong to Z is a subring. Two Z यानी हमारे पास सेट ऑफ इवन इंटीजर यानी मल्टीपल ऑफ टू, जिसमें हमारे पास पॉजिटिव नंबर्स भी होंगे और नेगेटिव भी। सिमिलरली जी टू इक्वल है curly bracket three Z such that three belong to Z, यानी इसमें हमारे पास एलिमेंट होंगे मल्टीपल ऑफ थ्री के, इज़ आल्सो अ सब रिंग। हमने दो सब रिंग कंसिडर कर लिए हैं जी की, जो कि हमारे पास सेट ऑफ इंटीजर है। देन हमारे पास जो Z one union Z two वो इक्वल आएगा zero positive negative one two positive negative three positive negative four up to so on, यानी उन दोनों का हम यूनियन ले लेंगे। यार वी नोट दैट, अब हमने क्योंकि इसे सब रिंग शो करवाना है कि हमारे पास सब रिंग है या नहीं, तो उसके लिए सेम के हम दो एलिमेंट लेंगे Z one union Z two से, फिर उनका डिफरेंस और उनका प्रोडक्ट शो करवा देंगे। अगर वो हमारे पास Z one union Z two से कंटेन कर दे तो मतलब वो हमारे पास क्या सब रिंग, अगर कंटेन ना करेगा तो मीन्स कि वो हमारे पास सब रिंग नहीं है। तो यहाँ पे हम क्योंकि ये हमारे पास सेट है Z one union Z two का, तो यहाँ पे हम दो एलिमेंट ले लेते हैं टू थ्री जो कि हमारे पास बिलोंग कर रहे हैं Z one union Z two से। जब हम इन दोनों का डिफरेंस लेंगे तो वो हमारे पास थ्री माइनस टू इक्वल आएगा वन, और हम देख सकते हैं इस सेट में हमारे पास वन कंटेन नहीं करा, यानी कि हमारे पास जो वन है वो Z one union Z two से बिलोंग नहीं करेगा, यानी डिफरेंस अगेन हमारे पास Z one union Z two से कंटेन नहीं करा, तो imply Z one union Z two is not a subring. और यही हमने एग्जाम्पल में शो करवाना था कि हमारे पास जो union of two सब रिंग वो हमारे पास सब रिंग हो भी सकती है और नहीं भी। और फर्दर हमारे पास नेक्स्ट theorem है कि proof that union of two subrings is a subring if one of them is contain in the other. अब ये theorem हमें क्या कह रहा है कि हमारे पास जो दो सब रिंग का यूनियन वो हमारे पास सब रिंग तब होगा इफ़ एंड ओनली इफ़ जब हमारे पास दोनों एक दूसरे के अंदर कंटेन करें। तो अब यहाँ पे क्योंकि इफ़ यानी इफ़ एंड ओनली इफ़ की कंडीशन है तो हम फर्स्ट चीज़ को सपोज करेंगे, सेकंड को प्रूफ करेंगे, फिर उसका कन्वर्स करेंगे। तो सबसे पहले हम लेट कर लेते हैं प्रूफ में कि let R be a ring, let R one R two R two subrings of R. हमने सपोज कर लिया कि आर हमारे पास कोई रिंग है और आर वन और आर टू उसकी क्या है, दो सब रिंग्स हैं। अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, सेकंड चीज़ को सपोज कर लेंगे कि दोनों एक दूसरे के अंदर कंटेन करेंगे और शो करवा देंगे कि ये जो यूनियन है इनका वो हमारे पास क्या है, सब रिंग है। उसके लिए हम सपोज कर लेते हैं कि if R one contain R two, यानी अगर आर वन आर टू में कंटेन कर रहा है तो मीन्स कि वो इसके यूनियन में भी कंटेन करेगा, यानी एक एलिमेंट आर वन में ऐसा होगा जो आर टू में कंटेन कर रहा है। तो मीन्स कि अगर वो आर वन में है और are to में कंटेन कर रहा है, यानी उनके यूनियन में भी कर रहा है और दोनों क्योंकि subring है तो मीन्स के वो आर से भी बिलोंग करेंगे। तो इस तरह ये हमारे पास यूनियन इसका क्या हो गया, subring हो गया। यानी यूनियन में एटलीस्ट एक ऐसा एलिमेंट है जो कि हमारे पास subring में कंटेन कर रहा है, यानी उसका सबसेट है। इस तरह अगर हम R two contain R one suppose कर लें तो मीन्स के are to में कोई एक ऐसा एलिमेंट होगा जो आर वन में कंटेन करेगा, मीन्स के उनके यूनियन में भी कंटेन करेगा। अब क्योंकि आर वन और are to बहुत हमारे पास क्या subrings हैं, तो इनमें जस्ट एक एलिमेंट ऐसा होगा जो कि हमारे पास आर में कंटेन करेगा, यानी कि उसको हमने सपोज कर लिया ए, यानी ए हमारे पास R one union R two में कंटेन कर रहा है और हमारे पास आर में भी कंटेन कर रहा है, यानी ये इसका सबसेट हो गया, और सबसेट है तो यानी इसकी क्या है, subring है। तो ये हमने फर्स्ट पार्ट प्रूव कर लिया। हमने कंसिडर किया था कि हमारे पास दोनों subrings एक दूसरे के अंदर कंटेन करी और हमने शो करवा दिया कि इनका यूनियन हमारे पास क्या है, subring है। अब कन्वर्सली हम सपोज कर लेते हैं कि R one and R two are subrings such that R one union R two subring, यानी अगर आर वन और are to हमारे पास subring हैं तो उनका यूनियन भी हमारे पास क्या होगा, subring होगा। To show that either R one contain R two और are to contain R one. अब हमें पता है कि आर वन और are to हमारे पास subring है तो इनका यूनियन भी हमारे पास subring होगा। अब हम यहाँ पे जो कन्वर्सली चीज़ प्रूव करवाना चाहते हैं वो ये कि हमारे पास आर वन या तो आर वन हमारे पास are to में कंटेन करेगा या हमारे पास are to contain करेगा आर वन में। हम कन्वर्सली सपोज कर लेते हैं कि if possible R one does not contain R two और R two does not contain R one, यानी हमने कॉन्ट्रेरी सपोज कर लिया है कि ना ही आर वन are to में कंटेन कर रहा है और ना ही are to are one में कंटेन कर रहा है। Now R one does not contain R two, there exists A belong to R one such that A does not belong to R two. अगर हमारे पास आर वन are to में कंटेन नहीं कर रहा तो मतलब आर वन में कोई एक ऐसा एलिमेंट है जो आर वन से बिलोंग कर रहा है लेकिन are to से बिलोंग नहीं कर रहा। इस तरह जब R two does not contain R one होगा, यानी are to में एक ऐसा एलिमेंट है जो कि हमारे पास आर वन में कंटेन नहीं कर रहा, तो मीन्स कि there exists B belong to R two such that B does not belong to R one. तो इस तरह हमारे पास आ गया कि then A belong to R one और B belong to R two, यानी ए हमारे पास एक ऐसा एलिमेंट है जो आर वन से बिलोंग करता है are to से नहीं, और बी हमारे पास एक ऐसा एलिमेंट है जो are to से बिलोंग करता है और आर वन से नहीं। अब ए हमारे पास बिलोंग कर रहा है आर वन से और बी बिलोंग कर रहा है are to से, यानी कि हमारे पास जो ए बी वो बिलोंग कर जाएंगे R one union R two से, क्योंकि यूनियन की डेफिनेशन ये होती है कि दोनों एलिमेंट्स सेट के एलिमेंट्स को हम अरेंज करके लिख देते हैं। तो मीन्स कि अगर ए आर वन से बिलोंग कर रहा है और बी are to से, तो वो हमारे पास जो ए बी वो बिलोंग कर जाएंगे R one union R two से। अब हमें पता है R one union R two हमारे पास क्या है, subring है, तो यानी।
ए बी का प्रोडक्ट और ए माइनस बी दोनों बिलोंग कर जाएंगे R one union R two से, क्योंकि हम सपोज कर रहे हैं कि R one union R two हमारे पास क्या है, subring है। अब नाउ क्योंकि ये subring है तो इनका डिफरेंस यानी ए माइनस बी हमारे पास बिलोंग करेगा R one union R two से। अब क्योंकि ये यूनियन से बिलोंग कर रहा है तो हम सपोज कर लेते हैं कि अगर हमारे पास ए माइनस बी बिलोंग कर रहा है आर वन से, सही है, क्योंकि यूनियन की बात कर रहे हैं तो या तो वो आर वन में होगा या आर टू में होगा। हम सपोज कर रहे हैं कि ए माइनस बी बिलोंग करे आर वन से, और अगर ए माइनस बी बिलोंग करे आर वन से और हमने ऊपर कहा कि ए बिलोंग करता है आर वन से, तो also A belong to R one. अब क्योंकि ये subring है तो यानी दो एलिमेंट्स जो एक subring से बिलोंग कर रहे हैं तो उनका डिफरेंस भी हमारे पास उसी subring से बिलोंग करेगा। तो हम A difference A minus B जब लेंगे जो कि बिलोंग कर रहा है आर वन से, तो जब हम इसको ओपन करेंगे तो हमारे पास आएगा A minus A minus minus plus B, तो इस तरह ए से ए हमारे पास कैंसिल, तो सिंपली यहाँ से हमारे पास आ जाएगा बी बिलोंग कर जाएगा आर वन। हम ऊपर लेके चले थे कि हमारे पास ए बिलोंग करता है आर वन से और यहाँ पे हमने शो करवा दिया कि बी बिलोंग करता है आर वन, तो ये हमारे पास क्या आ गई, कॉन्ट्राडिक्शन हो गई। दूसरी साइड पे हम अगर सपोज कर लें कि हमारे पास ए माइनस बी बिलोंग कर रहा है R one union R two से और यूनियन से बिलोंग कर रहा है, तो मीन्स के हम कंसीडर कर रहे हैं कि ए माइनस बी बिलोंग कर रहा है आर टू से। अगर ए माइनस बी बिलोंग कर रहा है आर टू से और ऊपर हमने कंसिडर किया था कि बी बिलोंग कर रहा है आर टू से, सही है। अगर दो एलिमेंट्स आर टू से जो कि हमारे पास subring है से बिलोंग कर रहे हैं तो मीन्स के वो क्लोज होंगे अंडर एडिशन, तो इन दोनों का जब हम एडिशन लेंगे हमारे पास आएगा B plus of A minus B belong to R two. जब हम इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो बी से बी कैंसिल और सिंपली हमारे पास आ जाएगा A belong to R two. तो ऊपर हमने सपोज किया था कि बी बिलोंग कर रहा है आर टू और यहाँ पे हमने शो करवा दिया कि ए बिलोंग कर रहा है आर टू, तो ये हमारे पास क्या आ गई, contradiction. So our supposition is wrong such that either R one contain R two और आर टू कंटेन आर वन। हमने सपोज किया था कॉन्ट्रेरी कि हमारे पास जो आर वन है वो ना तो आर टू में कंटेन करता है और ना ही आर टू हमारे पास कंटेन करता है आर वन, लेकिन हमने शो करवा दिया है कि हमारे पास जो आर वन है वो आर टू में कंटेन कर रहा है और आर टू हमारे पास क्या है, कंटेन कर रहा है आर वन, और ये हमारे पास theorem की स्टेटमेंट थी। तो आई होप ये दोनों theorem आपको क्लियर होंगे। अगर फिर भी किसी का कोई भी क्वेश्चन हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।